आतंक एक तरह का था, आतंकवादी एक तरह के थे जिनका नाम Hamas था, लेकिन हर घर की कहानी अलग अलग है। निरोज जहां सबसे बड़ा हमला किया था, बड़ा हमला इस मामले में क्योंकि 400 आबादी वाले इस गांव में 180 लोग मारे जा चुके हैं या फिर अगवा हैं, यानी बंधक बनाए गए। ये देखिए, यहाँ दो बुजुर्ग रहते थे, पहले तोड़फोड़ की गई होगी, पहले उन्हें निकालने की कोशिश की गई होगी, जाहिर सी बात है वो लोग छुपने की कोशिश किए होंगे, लेकिन इस घर में आग लगा दिया गया। सिर्फ लोहा और कंक्रीट यहाँ दिख रहा है और कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है कि जो बचा हो। ये कुर्सियां जो अभी दिख रही है बाद में शायद किसी ने रखी है, क्योंकि इस तरह की आगजनी में इस तरह की लकड़ी की क्या औकात है, जिस तरह का आतंक था। देखिए क्या हो गया है इस घर की हालत। देखिए News18 इंडिया आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें ला रहा है हर जगह पहुंचकर। यहाँ दो बुजुर्ग रहते थे जिनको किडनैप किया गया, होस्टेज बनाया गया। कि ऐसा नहीं कि बॉम्ब भी छोड़े गए, आगजनी भी की गई, ग्रेनेड भी फेंका गया। इस घर की हालत देखिए, ऐसा लग रहा है कि इसके लिए शब्द भी नहीं। यहां देखिए, आप देखिए कैसे मारते हैं ये, आप देखिए, आपको बता दें ये ये शेल्टर है, ये घर का शेल्टर है जहां अगर रॉकेट छोड़ा जाता है तो लोग आते हैं, लेकिन देखिए राख हो गया है ये। यहां करम जी आइए आइए, ये कंक्रीट का बना है। हर घर में यहाँ कुछ घर होते हैं जो कंक्रीट के बने होते हैं, आराम से सैनिटाइज किया गया होगा। ये देखिए राख हो गया है पूरा का पूरा। ये देखिए ये कंक्रीट में यहां किस तरह से आगजनी की गई है खुद देखिए। यहां दो बुजुर्ग रहते थे, हमें जो बताया गया, और अभी ये ढका गया है बाद में शायद। या इस घर की, इस कंक्रीट की क्या हालत हो गई है, कैसे जल के जो पेंट किया होगा वो उखड़ गए हैं। ये ये देखिए किस तरह से आग का देखिए क्या हालत हो गई है। राखी राख हमें दिख रहा है, धमाके की आवाज अभी भी गाजा की तरफ जो बमबारी की जा रही है इजराइल की सेना की तरफ से, वो तो रिवेंज ले रहे हैं, दुनिया उसे अलग-अलग तरीके से देख रही है। लेकिन 7 अक्टूबर को जिस वारदात को Hamas ने अंजाम दिया था वो आतंकवादी वारदात था जिसकी सिर्फ भर्त्सना हो सकती है, उसके लिए कोई शब्द नहीं है, उसके लिए कोई भी बचाव नहीं है। 7 अक्टूबर को जो उन्होंने किया है, चाहे कुछ भी दलील दे दे, जिस तरह से बूढ़े बच्चे नौजवान को मारा है, इस तरह का मैसेकर बहुत बड़ी प्लानिंग से किया गया। एक साथ 1500 आतंकी यहां पहुंचे और हर घर में घुसे। यहां करीब 100 आतंकी घुसे थे क्योंकि गाजा बॉर्डर के समीप था। तो देख सकते हैं हर घर की क्या आतंकी कहानी है। कैमरा पर्सन करम सिंह के साथ नीरज कुमार, News18 India, Nir Oz, Israel Gaza border.